हेलो एवरीवन, तो आज हम देखने वाले हैं लेवल थ्री पीजीटी का 2019 का क्वेश्चन पेपर। इससे पहले हम लेवल टू का कर चुके हैं 2019 का htet का। तो इसमें cdp के थर्टी क्वेश्चंस हम 2019 के पीजीटी लेवल के देखेंगे, लेवल थर्ड के। तो यहाँ से फर्स्ट क्वेश्चन है, positive facilitation of present learning through past learning, for example addition helps multiplication, this type of transfer of learning is called. देखो कुछ कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं cdp में जिनको इंग्लिश में ही पढ़ा जाए तो बेटर होता है, क्योंकि हिंदी में जो वर्ड्स होते हैं काफ़ी सिमिलर से और अजीब अजीब से होते हैं जो ध्यान नहीं रहते, याद भी नहीं रहते। तो जहाँ हिंदी की नीड होगी वहाँ हिंदी में समझेंगे और इंग्लिश की होगी वहाँ इंग्लिश में समझेंगे। तो यहाँ से जो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग से, ये हम अच्छे से टॉपिक इसका कर चुके हैं और आप आसानी से बता सकते हैं कि एडिशन जो हेल्प करता है मल्टीप्लिकेशन में तो वो कौन सा ट्रांसफ़र होता है, वो होता है सीक्वेंशियल ट्रांसफ़र, क्योंकि इसमें सीक्वेंस के हिसाब से बच्चा सीख रहा है, पहले एडिशन सीख रहा है फिर मल्टीप्लिकेशन सीख रहा है। ये जो सारे पार्ट्स दिए गए हैं ये पॉजिटिव ट्रांसफ़र के हैं। तीन ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग होते हैं, पॉजिटिव, नेगेटिव और ज़ीरो। प्रीवियस लर्निंग हेल्प करती है तो पॉजिटिव, और बाधा उत्पन्न करती है तो नेगेटिव, और कोई कुछ नहीं करती ना हेल्प ना रिपल्शन तो ज़ीरो। तो ये सारे पॉजिटिव के पार्ट हैं। तो यहाँ से सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा, सीक्वेंशियल, सीक्वेंस, सीक्वेंस में चीज़ें सीख रहा है। वर्टिकल क्या होता है? वर्टिकल होता है छोटे नीचे से ऊपर की ओर जाना, छोटी चीज़ से बड़ी चीज़ सीखना। जैसे साइकिल आती है तो साइकिल से बाइक सीखना, तो ये वर्टिकल होता है। लेटरल होता है कि उसने जो कुछ सीखा गया है पहले वो उसको यूज़ करता है सेम सिचुएशन में। लेटरल का लेटा हुआ सेम सिचुएशन में यूज़ करना। जैसे उसने स्कूल में सीखा है कि ट्वेल्व माइनस सेवन फाइव होते हैं, तो वो घर में आके भी फ्रिज में से अगर ट्वेल्व बनानाज रखे हैं तो उसमें से सेवन निकाल के बता देगा कि अब फाइव बनानाज बचे हुए हैं। बाईलेटरल होता है कि दोनों बॉडी के जो दोनों पार्ट्स हैं, दोनों हाथ हैं, मतलब उनको यूज़ करना, ये बाईलेटरल होता है। ये ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग से क्वेश्चन था। सेकेंड क्वेश्चन है, the democratic organisation of school influence learning, this factor of learning is related to. विद्यालय का जो प्रजातांत्रिक संगठन होता है, अब प्रजातांत्रिक संगठन का मतलब क्या होता है कि प्रजातांत्रिक है जिसमें सारी प्रजा शामिल है स्कूल में, मतलब सोशल एनवायरनमेंट है काफ़ी, तो ये कौन से कारक से संबंधित है ये पूछा है। तो ये ऑब्वियसली बात है कि प्रजातांत्रिक है तो सोशल एस्पेक्ट्स, सामाजिक पक्ष से जुड़ा हुआ होगा डेमोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन। थर्ड क्वेश्चन है, which of the following is not an appropriate strategy for improving student problem solving. कौन सी योजना विद्यार्थियों के समस्या समाधान में सुधार करने के लिए उपयुक्त नहीं है? नहीं बताना है, ध्यान रखना, नोट वाला जो कंसेप्ट होता है।
तो विद्यार्थियों की प्रकार्यात्मक नियतता, फंक्शनल फिक्सनेस, देखो फिक्सनेस जहाँ पे आ जाती है ना तो ये बहुत ज़्यादा नेगेटिव वर्क है, वर्ड है। फिक्स नहीं होती कोई भी चीज़, फ्लेक्सिबल होनी चाहिए। तो यहाँ से आई थिंक यही नेगेटिव स्टेटमेंट है। आगे पढ़ लेते हैं। विश्व वास्तविक विश्व समस्याओं के समाधान के लिए व्यापक अवसर देना, ये तो सही है। बालकों की समस्या समाधान में माता-पिता को सम्मिलित करना, ये भी सही रहता है। कई बारी मेजर प्रॉब्लम हो तो उनको माता-पिता के साथ डिस्कस करना चाहिए। विद्यार्थियों की समस्या समाधान की प्रभावी और अप्रभावी योजनाओं को मॉनिटर करना बिल्कुल सही है। तो यहाँ से फर्स्ट ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा क्योंकि हमें नहीं बताना था और फिक्स्डनेस वाला ऑप्शन कभी भी पॉजिटिव आंसर नहीं दे सकता। कुछ psychology में ना कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड्स होते हैं, आपको उनका ध्यान रखना चाहिए, उनसे ही क्वेश्चन निकल आते हैं अगर हमें नहीं पता होता कुछ भी फिर भी। नेक्स्ट है fourth question, Rohan is reading a latest Baahubali comic. Rohan Baahubali की नवीनतम चित्र तथा पुस्तक पढ़ रहा है क्योंकि वह इस बात का इंतजार नहीं कर सकता कि बाहुबली और उसके परिवार के साथ क्या हुआ था। अच्छा, ये 2019 का क्वेश्चन पेपर है, उस टाइम बाहुबली काफ़ी ज़्यादा प्रचलित थी कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा टाइप्स, तो उसे इसका आंसर जानना है। तो ये आंसर जानने के लिए वो उसका नेक्स्ट पार्ट भी पढ़ रहा है कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा भाई, तो ये कौन सी अभिप्रेरणा है। अब देखो उसे कोई और फोर्स नहीं करा कि तू पढ़, तू पता कर कि आ, क्या हुआ था बाहुबली के नेक्स्ट पार्ट में, उसको अंदर से जानना है, उसकी खुद की इच्छा है। तो यहाँ से इंट्रिंसिक मोटिवेशन राइट हो जाएगा, उसकी आंतरिक अभिप्रेरणा। और अगर वो किसी मतलब प्राइज़ या किसी भी रिवॉर्ड वगैरह के लिए कोई काम करता है ना कोई बच्चा, तो ये होती है बाह्य अभिप्रेरणा, और वो खुद से ही मोटिवेशन ले रहा है, खुद के इंटरेस्ट से पढ़ रहा है, तो ये होती है आंतरिक अभिप्रेरणा। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा। फिफ्थ क्वेश्चन है, which of the following is a good assessment strategy to avoid cultural bias. ठीक है, अ, मतलब सांस्कृतिक जो पक्षपात होता है उससे बचने के लिए कौन सी असेसमेंट की अच्छी योज-, रोज-, योजना है उसके बारे में बताना है। विभिन्न विधियों का उपयोग विद्यार्थियों के लिए आकलन के लिए करना, ये तो सही है, नेगेटिव आंसर नहीं है, ये पॉजिटिव आंसर है, तो ये स्टेटमेंट सही हो जाएगी। हमें सही ही बतानी है या नॉट बताना है, हमें सही बताना है, तो फर्स्ट तो सही है। एक अच्छे मानकीकृत परीक्षण का उपयोग करना, स्टैंडर्डाइज, देखो ये स्टैंडर्डाइज जो मानकीकृत है ना, ये भी काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव वर्ड है, इसको भी हम कभी cdp में पॉजिटिवली नहीं ले सकते, तो नेगेटिव वर्ड है ये, यहाँ से वैसे ही एलिमिनेट हो जाएगा। थर्ड है अज्यूम दैट मानवी मानव जातीय विभिन्नताओं को आनुवंशिकता का कारण मानना नहीं, किसी चीज़ को कारण नहीं मान सकते, that is wrong statement. Avoid using portfolio, portfolio काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है चीज़, इसको, इसको यूज़ करना चाहिए असेसमेंट के लिए, तो यहाँ से भी ये हो जाएगा, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा कि हमें, अम, विद्यार्थियों के आकलन के लिए विभिन्न विभिन्न विधियों का उपयोग करना चाहिए।
सिक्स्थ है, जो नोट वाले और जो ऐसे जो बड़े क्वेश्चन होते हैं इनमें थोड़ी कंफ्यूजन होती है, तो नोट पे पहले ही मार्क कर लेना चाहिए कि नहीं पूछा है या येस पूछा है। एक बार जल्दीबाजी में हम कर जाते हैं गड़बड़। यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन हमारा राइट है। सिक्स्थ क्वेश्चन है, कोहलबर्ग के सिद्धांत में किस स्तर पर नैतिक विकास बाह्य मानकों पर आधारित नहीं रहकर आंतरिकरण पर आधारित होता है? जो कोहलबर्ग ने अपने तीन लेवल दिए हैं, प्री कन्वेंशनल, कन्वेंशनल और पोस्ट कन्वेंशनल। देखो मल्टी म्यूचुअल इंटरपर्सनल ऐसी कोई बात कोहलबर्ग ने नहीं की है, तो इन तीनों में से ही आंसर हमें देना है। तो हमने कोहलबर्ग की थ्योरी को अच्छे से पढ़ा हुआ है। जो प्री कन्वेंशनल लेवल है उसमें बच्चा बहुत छोटा होता है, दो स्टेजेस दी थी इसमें, जो पनिशमेंट और रिवॉर्ड पे काम करता है, तो यहाँ बिल्कुल बाहरी ही होता है, तो ये ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा। हमें नहीं बताना है कि जो इंटरनल बेस्ड है वो बताना है। तो कन्वेंशनल लेवल होता है, इसमें दो स्टेजेस थे, एक तो बाहरी था और एक थोड़ा सोशल नॉर्म्स आ जाता है, तो ये भी नहीं होगा। तो यहाँ से पोस्ट कन्वेंशनल लेवल राइट हो जाएगा। इसमें बिल्कुल आंतरिक मानकों पर काम करता है बच्चा, बिल्कुल उसे समझ आ जाती है अंदर से कि क्या सही है क्या रॉन्ग है, जो सोशल रूल्स जो सोसाइटी में बनाए गए हैं वो किसी का भला कर रहे हैं या नहीं, वो कब चेंज होने चाहिए। तो ये post conventional third option right हो जाएगा। कोहलबर्ग की थ्योरी हमने बहुत अच्छे से करी है, देख सकते हैं आप वीडियो। सेवन्थ है, एक बालक का आहार उसकी लंबाई कितनी होगी उसको प्रभावित करता है और यहाँ तक कि बालक कितने प्रभावी तरीके से चिंतन करेगा एवं समस्याओं का समाधान करेगा इसे भी प्रभावित करता है। इस उदाहरण में विकास मुख्यतः प्रभावित है। देखो खाना क्या, जो हम उसे खाना दे रहे हैं, बालक का आहार है, वो हेरिडिटी तो नहीं है, हेरिडिटी तो एनवायरनमेंट है, ये एनवायरनमेंट से बिलोंग करें हैं, अच्छा एनवायरनमेंट दे रहे हैं, अगर हम उसे अच्छा खाना वगैरह सब प्रोवाइड करा रहे हैं और इससे उसकी जो हाइट है वो बढ़ रही है और उसकी थिंकिंग भी डेवलप्ड हो रही है, तो ये एनवायरनमेंट बेस्ड हो जाएगा। ठीक है, हेरिडिटी नहीं होगा और बाकी तो कुछ है नहीं, तो सेकंड ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा। एट्थ है, Which teaching strategy is most likely to foster the development of critical thinking skill of students? Critical thinking को बढ़ाने के लिए कौन सी योजना अच्छी रहती है? Giving a multiple choice test. देखो इसमें अगर हम उसे मल्टीपल चॉइस दे देंगे, चार ऑप्शन या पांच ऑप्शन दे देंगे तो उन्हीं में से चूज करना होगा, तो ये इसकी क्रिएटिविटी को कोई बढ़ावा नहीं देंगे। Assignment for student to create timelines of important historical dates. Dates होती है वो पहले से ही फिक्स होती है, इसमें अपना कोई क्रिएटिव माइंड वो नहीं लगाएंगे, तो ये भी ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा। गिविंग वर्कशीट, वर्कशीट नहीं, to students that require them to fact presented their text book है, टेक्स्ट बुक की बात हो रही है, अपना कोई दिमाग नहीं लगाएंगे, टेक्स्ट बुक से ही ढूंढ के लिखेंगे, तो ये भी नहीं है। फोर्थ है presenting students with statements such as Lal Bahadur Shastri was our greatest prime minister. विद्यार्थियों को इस तरह के कथन प्रस्तुत करना कि लाल बहादुर शास्त्री अपने महानतम प्रधानमंत्री थे, हाँ ये हो सकता है, इस पर वो अपना दिमाग लगा सकते हैं। अगर उन्होंने लाल बहादुर शास्त्री के बारे में पढ़ा हो तो वो अपना विचार इस पर रख सकते हैं, तो इससे उनकी क्रिएटिविटी बढ़ सकती है, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा।
ठीक है, नाइन्थ क्वेश्चन है एरिक्सन, ओके अकॉर्डिंग टू, अब जो एरिक्सन की जो थ्योरी है डिफेंस मैकेनिज्म्स वगैरह, डिफेंस मैकेनिज्म नहीं, एरिक्सन ने जो अपनी थ्योरी दी है आइडेंटिटी क्राइसिस थ्योरी, जिसमें आठ स्टेजेस दी हैं, उनको अगर हिंदी में पढ़ने जाएं तो हिंदी में वो याद नहीं होगी, इंग्लिश में उनको पढ़ना काफ़ी ईजी रहता है और हमने इसकी फुल वीडियो अच्छे से करी हुई है। According to Erikson in complex societies teenagers experience with which of the following state. देखो क्या फेस करते हैं टीनेजर, इसी पे तो उन्होंने अपनी थ्योरी दी है, तो उनकी थ्योरी का ही नाम है आइडेंटिटी क्राइसिस, तादात्म्य संकट, पहचान संकट। तो यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन ही राइट हो जाएगा। ये एरिक्सन की थ्योरी का ही नाम पूछा गया है बेसिकली। टेंथ क्वेश्चन है, किशोर विद्यार्थियों के साथ कार्य करते समय एक अध्यापक के लिए सर्वाधिक उपयुक्त कार्य योजना। किशोरों के साथ काम कर रहा है तो विद्यार्थियों से तुलना के लिए कहना, ये तो comparison negative word again. Second है, एक समस्या प्रस्तुत कर विद्यार्थियों से परिकल्पनाओं का निर्माण करवाना, ये सही लग रहा है। बालकों को क्रमवार संक्रियाओं में अनुभव प्रदान करना, experience in ordering operation, ordering operation नहीं, क्रमवार संक्रियाओं में ये आ, किशोरों के लिए अच्छा नहीं है, ये मतलब बाल्यावस्था के बच्चों के लिए अच्छा हो सकता है, चाइल्डहुड के लिए, तो नेगेटिव है। कंस्ट्रक्ट एन इंक्लाइंड प्लेन और अ हिल, एक झुका हुआ समतल अथवा पहाड़ी को बनाना, ये भी अर्ली चाइल्डहुड के बच्चों के साथ हम कर सकते हैं। हम किशोरों के साथ काम करें तो हम एक समस्या प्रॉब्लम क्रिएट कर, करके उस पर परिकल्पनाओं का निर्माण हम करवा सकते हैं। हाइपोथेसिस, हाइपोथेसिस किशोरों में ही होती है, हाइपोथेसिस वर्ड से भी हम इसका आंसर निकाल सकते थे। ठीक है, वैसे तो ये सारे ही पॉजिटिव स्टेटमेंट्स हैं, लेकिन बेस्ट ऑप्शन किशोरों के लिए हमें छांटना है, तो सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा। Eleventh, children considered as low vision who have a visual acuity between. अच्छा, लो विजन बताना है कि आ, कितने तक माना जाता है। तो जो लो विजन होता है ना, जो सिक्स बाई जो सिक्सटी होता है वो एकदम बेटर आई मानी जाती है। सिक्स बाई सिक्सटी और ट्वेंटी बाई टू हंड्रेड वो बहुत ज़्यादा बेटर आई मानी जाती है किसी की। तो यहाँ से हमें लो बताना है, तो इसका आंसर हो जाएगा twenty by seventy to twenty by two hundred. जो सिक्स बाई सिक्सटी और ट्वेंटी बाई टू हंड्रेड होता है बिलो, वो बेटर आई मानी जाती है, और twenty two seventy to twenty by two hundred ये लो विजन माना जाता है। और हमारी जो नॉर्मल आई है वो अप्रोक्सीमेट 180 डिग्री स्ट्रेट देख सकती है। ठीक है, और ये विजुअल एक्यूटी इसका मतलब होता है एबिलिटी टू सी क्लियरली। तो यहाँ से ऑप्शन हो जाएगा बीस बाई सत्तर टू बीस बाई दो सौ। ठीक है, बेटर आई पूछा जाए तो सिक्स बाई सिक्सटी, छः बाई साठ और बीस बाई दो सौ।
तो यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा इलेवेंथ का। ट्वेल्थ है learner centered instructional strategy in which students are encouraged to construct their understanding with the assistant of teacher through questions and directions. देखो स्टूडेंट लर्निंग तो कर रहे हैं, मतलब अनुदेशनात्मक योजना है, टीचर के अनुदेशन में कर रहे हैं, किसी और की सहायता से कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा गाइडेड डिस्कवरी लर्निंग। ठीक है, किसी की गाइड में कर रहे हैं ना, अगर वो खुद कर रहे होते तो ये होता डिस्कवरी लर्निंग। यहाँ से किसी का गाइड लेके कर रहे हैं तो सेकंड ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा। थर्ड है, बालक के लक्षण जब वह किसी कार्य पर केंद्रित नहीं कर पाता, आवेगपूर्ण क्रिया करता है, सामाजिक नियमों की परवाह नहीं करता और कुंठा के समय विद्वेषता के साथ अनाप शनाप बोलने लग जाता है। Child symptoms when he can not stay focused on a task, अच्छा, act impulsively, ignoring social rules and lashing out with hostility when frustrated is indication of. अच्छा, हमें डिसऑर्डर बताना है, हमने अच्छे से इस डिसऑर्डर को पढ़ा हुआ है कि अगर वो इम्पल्सिव बिहेव करता है, बहुत ज़्यादा हाइपर रहता है, बोलता बहुत ज़्यादा है, सामाजिक नियमों की परवाह नहीं करता और एक चीज़ पे ध्यान केंद्रित नहीं कर पाता, तो ये होता है disorder attention deficit hyper activity disorder A D H D. बहुत अच्छे से हमने इस डिसऑर्डर को पढ़ा हुआ है, डिसऑर्डर सारे डिसऑर्डर के बारे में डीपली पढ़ा हुआ है, बहुत ज़्यादा हाइपर रहता है इसमें बच्चा, ठीक है। और स्लो लर्नर होता है जो बहुत धीरे सीखता है, और मेंटली रिटार्डेशन आती है जो एवरेज बच्चों से कम जिनका आईक्यू होता है वो मेंटली रिटार्डेशन में माने जाते हैं, ठीक है। और ये होता है एमनीसा स्मृति लोपन, जिसको कुछ याद नहीं रहता, थोड़ी थोड़ी देर में वो चीज़ें भूलता जाता है। तो यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा थर्टींथ क्वेश्चन का। फोर्टीन्थ है dash is to social cognitive theory, सामाजिक सिद्धांत संज्ञान सिद्धांत से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार वाइगोत्स्की सामाजिक निर्मितवाद सिद्धांत से संबंधित है, ठीक है। हमें बताना है कि कौन है जो सोशल कॉग्निटिव थ्योरी से जुड़ा हुआ है। तो हमें पता है कि सामाजिक अधिगम सिद्धांत किसने दिया था, एल्बर्ट बंडूरा का है। फोर्थ ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा। स्किनर ने ऑपरेंट कंडीशनिंग दी थी, पियाजे ने कॉग्निटिव डेवलपमेंट, और तो यहाँ से फोर्टीन्थ का फोर्थ ऑप्शन राइट हो जाएगा। वाइगोत्स्की ने यहाँ से सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत दिया था। According to Bronfenbrenner, Bronfenbrenner की थ्योरी से है, हमने किया हुआ है अच्छे से। स्टूडेंट्स फैमिली और पीयर्स एंड स्कूल है वो किस में आते हैं, सबसे पहला जो ऑर्डर था माइक्रो सिस्टम उसमें आते हैं, और जो इनके रिलेशन होते हैं वो सेकंड में आते हैं, फिर उसके बाद उसके आ, जो पीयर्स या फिर उसके माता पिता का जो वर्क प्लेस होता है वो फिर थर्ड में आ जाते हैं, फिर लो एंड कस्टम्स आते हैं, फिर पूरा ब्रह्मांड आ जाता है क्रोनो सिस्टम में।
तो आपने अच्छे से किया होगा इस वीडियो को। तो जो फर्स्ट है फैमिली और पीयर्स, जो स्कूल उसके आसपास का जो वातावरण है वो आता है माइक्रो में। Sixteenth, according to Vygotsky, a range of task too difficult for the child to do alone but possible with the help of adults and more skilled peers. More skilled peers, M K O, more knowledgeable other. अच्छे से पढ़ा हुआ है वाइगोत्स्की की थ्योरी को भी, तो आप बता सकते हैं कि वो एक वो एरिया जिसमें वो आ, कुछ नहीं कर पाता, एक टास्क डिफ़िकल्ट लगता है, फिर उसके बाद वो किसी और की हेल्प से उस टास्क को कर लेता है, तो इसको बोलते हैं Z P D, zone of proximal development, है ना। और जो उसे हेल्प दी गई है, अगर उस हेल्प का नाम पूछा जाए तो ये होता है स्कैफोल्डिंग। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था इन दोनों का, स्कैफोल्डिंग और zone of proximal development. Area के बारे में बात हो रही है कि एक टास्क डिफिकल्ट था, फिर किसी और की हेल्प से उसने पूरा कर लिया, तो ये होता है Z P D, zone of proximal development, ठीक है। और मदद होती है वो स्कैफोल्डिंग होती है। तो सिक्सटीन्थ का फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता बालकों के औपचारिक क्रियात्मक अवस्था से संबंधित नहीं है? नहीं बताना है कि फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज से संबंधित नहीं है, जो लास्ट स्टेज दी थी ग्यारह से ऊपर वाले बच्चे इसमें आते थे, तो कौन सी नहीं है? हाइपोथेटिक डिडक्टिव रीजनिंग बिल्कुल सही है, ये तो <clears throat> फॉर्मल ऑपरेशनल की ही है, हमने पढ़ा हुआ अच्छे से। उसके बाद है आदर्शवादी तर्कना, स्थानिक तर्कना और एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग। देखो एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग भी आ, यही करते हैं बच्चे, जो एडोलसेंस होते हैं, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज के बच्चे ही करते हैं। और आइडियलिस्टिक रीजनिंग जो आदर्शवादी जो तर्कना होती है, किसी को आइडल मान लेना, हीरो वर्शिप पूजा करना, हीर वीर पूजा करना, तो ये भी फॉर्मल ऑपरेशनल का है। तो स्पेशल स्थानिक तर्कना करना ये इसका हो जाएगा। ये कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज की विशेषता होती है कि किसी एक स्पेशल चीज़ के बारे में ही रीजनिंग कर सकते हैं, वो एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग नहीं कर पाते कंक्रीट ऑपरेशनल के बच्चे। तो यहाँ से थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा। एटीन्थ क्वेश्चन है, पारुल के बुद्धि परीक्षण उसे औसत और औसत से अधिक बुद्धि को दर्शाते हैं, यानी उसकी बुद्धि है वो अच्छी है, जबकि उसके पठन, वर्तनी, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान के जो ग्रेड है वो कम है। इसका मतलब पढ़ने का विकार है उसे, उसके गणित के ग्रेड काफ़ी अच्छे हैं, गणित के भी काफ़ी अच्छे हैं और लेखन कौशल भी पर्याप्त है। तो बताइए उसे कौन सा डिसऑर्डर है, अच्छे से बता सकते हैं। पढ़ने से रिलेटेड डिसऑर्डर को हम क्या बोलते हैं? डिसलेक्सिया। पढ़ा हुआ है हमने डिसऑर्डर अच्छे से, तो थर्ड ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा डिसलेक्सिया। डिसकैलकुलिया क्या होता है? मैथ्स रिलेटेड अगर प्रॉब्लम हो तो डिसकैलकुलिया। डिसग्राफिया क्या होता है? लिखने रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम हो तो डिसग्राफिया होता है, ठीक है। तो यहाँ से डिसलेक्सिया राइट हो जाएगा third option. Nineteenth, which of the following question is most likely to get students to reflect on their purpose? कौन सा प्रश्न विद्यार्थियों को अपने प्रयोजन पर विवेचना करने में सर्वाधिक सही है? ठीक है, यानी कि क्रिएटिव थिंकिंग ही हो रही है एक तरफ से। तो फर्स्ट ऑप्शन है आपके जीवन में आपके लिए क्या सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? देखो यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड क्या है? विद्यार्थी यानी स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ हमें यहाँ पे छांटनी है। तो ये एक पॉजिटिव वर्ड है, तो इसको एक बार रख लेते हैं। आप अपने जीवन को किस प्रकार संगठित कर सकते हैं, ये भी पॉजिटिव है। आप अच्छे ग्रेड प्राप्त करने के लिए क्या कर सकते हैं, ये भी एक पॉजिटिव स्टेटमेंट है। आप किस प्रकार बेहतर अ अल्पकालिक लक्ष्य बना सकते हैं, ये भी एक पॉजिटिव वर्ड है। चारों ही पॉजिटिव वर्ड है, किसी भी ह्यूमन के लिए चारों ही इंपॉर्टेंट है और क्रिएटिव थिंकिंग को दर्शाते हैं, लेकिन हमें बेस्ट ऑप्शन छांटना है यहाँ से और स्टूडेंट के लिए छांटना है, तो यहाँ से थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा कि आप अच्छे ग्रेड पाने के लिए क्या कर सकते हैं, what can you do to get good grades, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा क्योंकि हम यहाँ पे स्टूडेंट्स की बात कर रहे हैं। ट्वेंटी, प्रतिभाशाली बालकों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम उपयुक्त नहीं है? प्रतिभाशाली जिनका आईक्यू एवरेज से ज़्यादा है, वन ट्वेंटी, वन थर्टी जिनका आईक्यू होता है, मेंटल एज जिनकी ज़्यादा होती है, तो स्पेशल क्लासेस दे सकते हैं हम जो गिफ्टेड चिल्ड्रन प्रतिभाशाली बच्चों के लिए बनाई गई है। रेमेडियल टीचिंग, एक्सेलरेशन बिल्कुल प्रतिभाशाली बच्चों को ही दिया जाता है। और सामान्य कक्षा में संवर्धन, enrichment in regular classroom setting, ये भी दिया जाता है। नोट पूछे हमसे तो रेमेडियल टीचिंग, उनको जो उपचारात्मक शिक्षण है उनके उसकी कोई नीड नहीं होती क्योंकि वो प्रतिभाशाली हैं, उनके सामने कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आती जिनका निदान किया जाना चाहिए, तो रेमेडियल टीचिंग यहाँ से सही आंसर हो जाएगा। अगर गिफ्टेड की जगह कोई और पूछा जाता तो इसका आंसर चेंज हो जाता, लेकिन प्रतिभाशाली के लिए पूछा है तो रेमेडियल टीचिंग आएगा। और एक्सेलरेशन भी एक इंपॉर्टेंट वर्ड है जो सिर्फ प्रतिभाशाली बच्चों को ही दिया जाना चाहिए। नेक्स्ट है, young people mainly girls engage in strict dieting and excessive exercise, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट डाइटिंग करती है और एक्सेसिव एक्सरसाइज भी करती है। This eating disorder in adolescence, देखो जो ईटिंग डिसऑर्डर होते हैं, एनोरेक्सिया नर्वोसा होता है, बुलिमिया नर्वोसा होता है, इन दोनों में हमेशा कंफ्यूजन रहती है। तो जो एनोरेक्सिया नर्वोसा क्या होता है, इसमें डाइटिंग करता है और मिरर का कंसेप्ट आता है इसमें कि आ, कोई लड़की, स्पेशली लड़कियों में ही होते हैं ये ईटिंग डिसऑर्डर, जो सोचता है कि मैं मोटी हो रही हूँ तो मुझे डाइटिंग करनी चाहिए और एक्सरसाइज करनी चाहिए, तो इसमें मिरर का कंसेप्ट आता है। अगर ये देखा जाए, इसमें पूछा जाए कि अगर शीशे में देख रही है और फिर सोच रही है कि आ, मैं लंबी हूँ, छोटी हूँ, मोटी हूँ, तो ये एन एनोरेक्सिया नर्वोसा होता है। लेकिन यहाँ पूछा है कि एक्सेसिव एक्सरसाइज कर रही है और स्ट्रिक्ट डाइटिंग कर रही है साथ में, तो यहाँ से बुलिमिया नर्वोसा राइट हो जाएगा आंसर, ठीक है। मिरर का जो कंसेप्ट होता है वैसे तो सेम ही होता है, इसमें भी डाइटिंग करती है काफ़ी और सोचती है कि मैं मोटी हूँ तो डाइटिंग करूँगी, खा, खाना पीना बिल्कुल नहीं खाती, तो ये मिरर में देख के सोचती है तो एनोरेक्सिया नर्वोसा, अदरवाइज ये बुलिमिया नर्वोसा राइट हो जाएगा।
Twenty two, which of the following statement most appropriately defines the term inclusion. Inclusion मतलब समावेशी। समावेशी का मतलब आ, सारे बच्चे सेम क्लास में, कोई भी भेदभाव उनके साथ नहीं होगा। तो हमें छांटना है, पॉजिटिव नोट नहीं बताना। फर्स्ट है विशेष आवश्यकता वाले बालकों को विशिष्ट विद्यालयों में नहीं, नहीं समावेशी इसके खिलाफ है। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को विद्यालयों में विशिष्ट कक्षा में शिक्षा विशिष्ट नहीं देनी। विशेष आवश्यकता वाले बालकों को सामान्य कक्षा में अधिकतम समय शिक्षा देना नहीं, नहीं गलत हो जाएगा, अधिकतम समय नहीं दे सकते। विशेष आवश्यकता वाले बालकों को सामान्य कक्षा में पूरे समय शिक्षा देना, यस ये बिल्कुल सही है। समावेशी की डेफिनेशन ही यही होती है इंक्लूसिव एजुकेशन की, कि जो आ, सारे बच्चों को समान कक्षा में सेम टाइम पे ही शिक्षा देनी चाहिए सेम पाठ्यक्रम के साथ। Twenty third, which of the following statement is correct about the nature of emotions. संवेगों की प्रकृति के बारे में सही बताना है। संवेगों की अभिव्यक्ति अधिगम द्वारा परिवर्तित हो जाती है। संवेग जीव की स्थायी अवस्था नहीं, स्थायी नहीं होते, हमें भी पढ़ा हुआ है, परमानेंट नहीं होते, चेंजेबल होते हैं, थोड़े टाइम के लिए ही रहते हैं। Emotions are aroused by internal stimuli नहीं, एक्सटर्नल भी हो सकते हैं, तो ये इनकरेक्ट है। Certain facial expression of emotions have different meaning. संवेगों की निश्चित भावव्यक्ति भिन्न भिन्न अर्थ लिए होती है, ये ये भी सही स्टेटमेंट है। सर्टेन uh, संवेगों की निश्चित नहीं, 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 अगर सर्टेन लग गया तो सर्टेन नहीं आएगा, सम निश्चित नहीं होती, अनिश्चित होती है। वैसे तो इमोशंस जो फेस पे दिखते हैं वो अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन सर्टेन नहीं आएगा, अनिश्चित आएगा, तो ये भी रॉन्ग हो जाएगी। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा कि जो इमोशनल एक्सप्रेशंस हैं आर हमें सीखने लर्निंग के द्वारा मॉडिफाई किए जा सकते हैं, ठीक है। तो ट्वेंटी थर्ड का फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा। ट्वेंटी फोर्थ, जब विद्यार्थी अधिगम विषय वस्तु का अर्थ निकालकर उसे समझने के अधिगम उपागम का उपयोग करते हैं तो यह अधिगम शैली क्या है? अर्थ निकाल कर पढ़ रहे हैं बिल्कुल, तो ये बिल्कुल डीप स्टाइल लर्निंग कर रहे हैं, तो डीप स्टाइल हो जाएगा, गहन शैली, ठीक है। सरफेस क्या होता है? ऊपर ऊपर से पढ़ना। इम्पल्सिव क्या होता है? बिल्कुल जैसे एग्जाम स्टार्ट होने में दस मिनट है, बिल्कुल पढ़ रहा है बच्चा एकदम आवेग में, इम्पल्सिव, तो वो होता है इम्पल्सिव स्टाइल। तो यहाँ से डीप स्टाइल हो जाएगा, मीनिंग निकाल निकाल कर अच्छे से पढ़ रहा है। इस प्रकार बोलना अथवा लिखना जो दूसरों पर प्रभाव छोड़ दे, बहुत अच्छे से फोनेटिक्स का यूज़ करना, अपने सेंटेंस में ग्रामर का यूज़ करना, दूसरों पर प्रभाव छोड़ दे, उसको क्या कहते हैं? प्रैग्मेटिक्स ऑफ लैंग्वेज, ठीक है, भाषा का व्यवहारिक रूप। थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा। Learning situation in which multiple partners stimulate and encourage one another is called. Group में लर्निंग हो रही है, एक दूसरे को इनकरेज भी किया जा रहा है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? कोऑपरेशन, कोऑपरेटिव लर्निंग, कोऑपरेशन से लर्निंग हो रही है, ठीक है। टीम टीचिंग नहीं आएगा, ध्यान रखना, इस पे मत लगाया है ना टीम टीचिंग, इसमें कोई ना कोई टीचर होता है, कोई ना कोई कुछ सिखा रहा होता है, कोई स्टूडेंट या कोई टीचर हो सकता है, तो यहाँ से कोऑपरेटिव लर्निंग, सहयोगी अधिगम सही हो जाएगा। Twenty seven, which of the following statement is incorrect, incorrect बतानी है।
About the principle of child development, development follows a definite and predictable pattern, बिल्कुल सही है, तो ये एलिमिनेट हो जाएगा, प्रिडिक्ट कर सकते हैं हम और डेफिनेट ही, अ, इसका रूप होता है। All individuals are similar in their development, development is product of hereditary and environment, बिल्कुल सही है। Development works on the principle of integration, बिल्कुल सही है। All individuals are similar in their development नहीं, सिमिलर नहीं होते, इनमें भिन्नता पाई जाती है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस पाए जाते हैं, हमने पढ़ा हुआ है डेवलपमेंट की विशेषताओं के बारे में, तो यहाँ से यही स्टेटमेंट है जो इनकरेक्ट है, तो सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा। ट्वेंटी एट्थ, गार्डनर, गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत अभी हमने पढ़ा था, नया नया ही पढ़ा है। According to Gardner the ability to detect and respond appropriately to the moods, temperaments, motivational and intentions of others. Others है मेन वर्ड इसमें, अदर्स है, ध्यान रखना कि गार्डनर के अनुसार दूसरों के मूड, स्वभाव, अभिप्रेरणा और इरादों को पहचानना, दूसरों के पहचान रहा है तो ये क्या हो जाएगा, देखो लिंग्विस्टिक नहीं है, बॉडी काइनेस्टिक नहीं है, इंटरपर्सनल और इंट्रापर्सनल जिसमें हमेशा कंफ्यूजन रहती है सबको, तो इंटरपर्सनल क्या होता है, महात्मा गांधी से हमने याद किया था दूसरों को पहचानना, तो इंटरपर्सनल यहाँ से राइट हो जाएगा, अंतर्व्यक्तिक। इंट्रापर्सनल होता है खुद के मूड्स और खुद की इच्छाओं को पहचानना, और दूसरों का आ जाए तो इंटर, खुद का आ जाए तो इंट्रा, ध्यान रखना। Twenty ninth, According to Piaget, adolescents' ability to evaluate the logic of verbal statement without referring to real world circumstances. पियाजे के अनुसार किशोरों की वास्तविक सांसारिक परिस्थितियों को देखे बिना शाब्दिक कथनों के तर्कों को मूल्यांकन करने की योग्यता क्या कहलाती है। अच्छा, जो फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेट है उसमें कौन सी थॉट पाई जाती है? <clears throat> प्रेपोजिशनल थॉट उसमें पाई जाती है, साध्यात्मक विचार। ठीक है, किसी चीज़ को देखे बिना भी वो लॉजिक लगा सकते हैं। आ, कोई भी अगर उन्हें स्टेटमेंट दी जाए तो उसके हिसाब से वो सोच सकते हैं, मतलब वो पूरा सब कुछ क्रिएट कर सकते हैं। तो ये प्रेपोजिशनल थॉट होती है, साध्यात्मक विचार। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा। थर्टी क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने किशोरावस्था को परिभाषित किया है कि किशोरावस्था वह काल है जिसमें बालक और बालिकाएँ मानसिक, संवेगात्मक, सामाजिक और शारीरिक रूप से बाल्यावस्था से प्रौढ़ावस्था की ओर जाते हैं। ठीक है, हमें पता है ना ट्रांजिशनल पीरियड होता है एडोलसेंस, सीढ़ी होती है एडल्टहुड की, दहलीज होती है एडल्टहुड की। तो ये जो स्टेटमेंट थी किसने दी थी, तो ये दी थी जर्सी ने, जर्सिल्ड। ठीक है, इसे ध्यान रखना, जर्सी ने ये स्टेटमेंट दी थी जिसमें चारों वर्ड यूज किए थे, मानसिक, संवेगात्मक, सामाजिक और शारीरिक। ठीक है, तो एटी जर्सिड की ये स्टेटमेंट है, तो थर्टी का फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो ये थे पीजीटी के cdp सेक्शन के तीस क्वेश्चन दो हज़ार उन्नीस के। इससे पहले tgt के हम कर चुके हैं। आई होप आपको अच्छे से समझ आया होगा। जो भी पॉइंट आपको यहाँ नया लगता है उसको आप लिख लीजिए, नोट्स बना लीजिए या सर्च कर लीजिए कहीं से भी, और अच्छे से अपनी तैयारी कीजिए।